Bhagalpur को कहलगांव पीरपैंती से जोड़ने वाला मुख्य सड़क पथ एनएचएससी के धंस जाने के कारण यातायात पूरी तरह से अवरुद्ध हो गया है और भागलपुर का पीरपैंती से संपर्क भंग हो गया है। मामला एनएचएससी के कहलगांव के आगे अनादीपुर के पास का है। दलदली इलाका और भारी वाहनों के परिचालन से एनएचएससी पर बना पुलिया धंस गया, जिसमें एक ट्रक भी फंसा हुआ है, जिस कारण इस रास्ते से भारी वाहनों के अलावा छोटी गाड़ियों का परिचालन भी ठप्प हो गया है। पीरपैंती का भागलपुर से संपर्क भंग हो जाने के कारण इस रास्ते से आवाजाही करने वाले हजारों लोगों को काफी परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है। हालांकि पुलिया धंसने और आवाजाही बंद होने की खबर मिलते ही पथ निर्माण विभाग के इंजीनियर और अधिकारी घटनास्थल पर पहुंचकर इसको दुरुस्त करने की कवायद में जुट गए हैं। बिहार विधानसभा के पूर्व अध्यक्ष और कहलगांव से कई बार विधायक रहे सदानंद सिंह की तबीयत दोबारा बिगड़ गई है, जिसके बाद उनकी स्थिति को गंभीर देखते हुए पटना स्थित एक निजी अस्पताल के आईसीयू में भर्ती कराया गया है। सदानंद सिंह के पुत्र इंजीनियर सुभानंद मुकेश ने बताया कि 8-9 जुलाई से ही पिताजी की तबीयत खराब चल रही है। उन्हें दिल्ली में दिखाया गया। इस दौरान डॉक्टर की निगरानी में दिल्ली में दो सप्ताह रहे। स्थिति में सुधार होने और डॉक्टर के परामर्श के बाद 1 अगस्त को एयर एम्बुलेंस से पटना स्थित घर ले आए। जब शाम पुनः सांस लेने में कठिनाई महसूस हुई तो अस्पताल में भर्ती कराना ही बेहतर समझा। फिलहाल पटना के अस्पताल में आईसीयू में भर्ती हैं, उनकी हालत स्थिर है। उनके साथ उनकी पत्नी मीना देवी भी है। इस बीच सदानंद सिंह की संतानवे वर्षीय मां कामनी देवी रूंधे स्वर से लगातार फोन से अपनी बेटी की जानकारी ले रही हैं। भागलपुर के कोतवाली थाना क्षेत्र के गुलाब राम लेन आनंद चिकित्सालय रोड से दिन दहाड़े बाइक चोरों ने एक ग्लैमर मोटरसाइकिल चुरा ली, जबकि चोरी कर भाग रहे सारी घटनाओं की वारदात सीसीटीवी कैमरे में कैद हो गई। बताया जा रहा है कि आनंद चिकित्सालय रोड में आनंद कुमार के घर के सामने एक ग्लैमर मोटरसाइकिल खड़ी थी, जहां मौका पाते ही चोर बाइक लेकर फरार हो गए। वहीं चोरों के शिकार पीड़ित आनंद कुमार ने कोतवाली थाने में अज्ञात व्यक्ति के विरुद्ध प्राथमिकी दर्ज कराई है। भागलपुर में बाढ़ का कहर गांव के बाद अब शहरी क्षेत्र में भी देखने को मिल रहा है। तिलका मांझी भागलपुर विश्वविद्यालय के लालबाग कैंपस स्थित पोस्ट ग्रेजुएट छात्रावास के छह हॉस्टलों में बाढ़ का पानी प्रवेश कर गया, जिसको लेकर छात्राएं काफी भयभीत हैं। वहीं कुछ छात्राओं ने हॉस्टल खाली करना शुरू कर दिया है, तो कुछ छात्राओं का फोर्थ सेमेस्टर का एग्जाम सत्रह तारीख से है, जिसको लेकर छात्राएं उहापोह की स्थिति में हैं। छात्राओं का कहना है कि विश्वविद्यालय कोई व्यवस्था करे या फिर विश्वविद्यालय को बंद कर दे। वहीं पानी घुस जाने के कारण कीड़े मकोड़े और सांप बिच्छू के डर से छात्राएं रलजग्गा कर रही हैं। वहीं विश्वविद्यालय की तरफ से कोई अधिकारी इनको देखने के लिए नहीं पहुंचा है। सिर्फ हॉस्टल की warden professor doctor Kiran Singh ही छात्राओं को देखने पहुंची।
जिन छात्राओं का इम्पोर्टेंट क्लास नहीं चल रहा है, लगभग आधी छात्राएं यहाँ से पलायन कर चुकी है। और जो छात्राएं एग्जामिनी हैं, जैसे फोर्थ सेमेस्टर की छात्राएं एग्जामिनी हैं, वो नहीं जा पा रही हैं क्योंकि उनका एग्ज़ाम सत्रह से है। थर्ड सेमेस्टर का इंटरनल एग्ज़ाम चल रहा है, उनके लिए परेशानी है। और कुछ ऐसी छात्राएं हैं जिनका बहुत ही इम्पोर्टेंट क्लास चल रहा है। ऐसी स्थिति में मेरे समझ से विश्वविद्यालय प्रशासन को क्लास भी बंद कर देना चाहिए और परीक्षा की तिथि भी बढ़ा देनी चाहिए।
बिजली के पोल पर चढ़कर बाढ़ के पानी में कूदने का खतरनाक स्टंट वायरल हो रहा है, जिसको लेकर जब मीडिया की टीम ने इस वीडियो की पड़ताल की तो वीडियो मुंगेर जिला के सदर प्रखंड स्थित मोहाली गांव का है, जहां खेतों में लगे बिजली का पोल पर चढ़ के बिजली के नंगे तारों पर झूलते हुए खेत में फैले बाढ़ के पानी में कूदकर खतरनाक स्टंट को अंजाम देते हैं। स्थानीय लोगों से इस बात की जानकारी ली गई तो उन्होंने कहा कि यह बिजली का पोल कई सालों से लगाया गया है, लेकिन अब तक इसमें बिजली विभाग के द्वारा बिजली सप्लाई नहीं की गई है, जिस वजह से बारिश के दिनों में स्थानीय बच्चे पानी में हेलते हुए पोल पर चढ़ जाते हैं और इस तरह के खतरनाक स्टंट को अंजाम देते हैं। जब स्थानीय लोगों से पूछा गया कि बच्चों को खतरनाक स्टंट करने से क्यों नहीं मना किया जाता, तो स्थानीय लोगों ने लापरवाह होते हुए जवाब दिया कि बच्चे हैं, मौज मस्ती करेंगे ही, बिजली के तार में लाइन तो है नहीं जो किसी अनहोनी का डर रहेगा। बिग न्यूज की यह अपील है कि बच्चे बाढ़ के पानी में इस तरह का खतरा भरा स्टंट न करें और उनके परिवार इस बात को लेकर अपने बच्चों पर विशेष ध्यान दे। स्वास्थ्य विभाग की ओर से उपहार स्वरूप दीदी की रसोई जीविका की सौगात भागलपुर के सदर अस्पताल को मुख्यमंत्री के द्वारा मिला। भागलपुर के सदर अस्पताल में बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के द्वारा दीदी की रसोई जीविका की एक पहल का वर्चुअल मोड पर शुभारंभ किया गया। दीदी की रसोई जीविका की यह पहल बिल्कुल नए रूप में परोसा जा रहा है। दीदी की रसोई बिल्कुल अलग अंदाज में और सारी सुविधाओं से लैस है। इस रसोई का विधिवत वर्चुअल मोड में उद्घाटन हुआ। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने वर्चुअल माध्यम से दीदी की रसोई का उद्घाटन किया। साथ ही सुल्तानगंज विधानसभा एवं नाथनगर विधानसभा क्षेत्र अंतर्गत कुल 10 स्वास्थ्य उपकेंद्र एवं दो अतिरिक्त प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र के भवन निर्माण का भी शिलान्यास किया। इस कार्यक्रम में भागलपुर जिला अधिकारी सुब्रत कुमार सेन एवं सदर अस्पताल के सीएस उमेश शर्मा के अलावा भागलपुर के कई विशिष्ट चिकित्सक भी मौजूद थे। नौगछिया, बांका और भागलपुर में पिछले दिनों सक्रिय हुए एक बड़े लुटेरे गिरोह का पुलिस ने पर्दाफाश कर दिया है। पुलिस ने सात अपराधियों की गिरफ्तारी की है। साथ ही दो अवैध हथियार, लूटी गई दो बाइक, मोबाइल और नकदी भी बरामद किया है। गिरफ्तार अभियुक्तों में इस्लामपुर के छोटी परबत्ता निवासी कन्हैया शाह, कृष्ण कुमार, भागलपुर के संत नगर बरारी निवासी गोलू कुमार, रोहित कुमार, सुभाष राय, गोपालगंज थाना क्षेत्र के बेदू टोला निवासी गुलाम सरवर, बांका जिला के अमरपुर के भरको निवासी अभिषेक कुमार है। जबकि सभी अपराधियों से पुलिस ने रंगरा थाना क्षेत्र में लूटी गई मोबाइल एवं बावन सौ रुपये नगद लूट के शिकार व्यक्ति के आधार कार्ड की छायाप्रति, रंगरा थाना क्षेत्र में ही लूटी गई मोटरसाइकिल, अभियुक्तों के पास से नौ मोबाइल, घटना में प्रयुक्त एक लोडेड देसी कट्टा, घटना में प्रयुक्त दो मोटरसाइकिल बरामद किया गया है। नौगछिया के एसपी सुशांत कुमार सरोज ने बताया कि पिछले दिनों रंगरा में हुए दो लूट की घटनाओं, परबत्ता थाना में हुई एक लूट की घटनाओं में सभी आरोपी संलिप्त थे।
जिस हाथ में कलम और कॉपी होनी चाहिए थी, उस हाथ में ज़िंदगी बचाने की जद्दोजहद का सामान दिख रहा है। मामला तिलका मांझी भागलपुर विश्वविद्यालय के रविंद्र भवन का है, जहां छोटे छोटे नौनिहाल आसियाना बनाते दिखे। दरअसल गंगा के बढ़ते जलस्तर के कारण दिलदारपुर और शंकरपुर चवनिया दियारा पंचायत के कई गाँव उफनती गंगा की चपेट में आ गए हैं और दियारा में रहने वाले लोग घर में पानी प्रवेश कर जाने के कारण काफ़ी परेशान दिख रहे हैं और लगातार अपने सामानों को बचाने की कवायद कर रहे हैं। वहीं उनके बच्चे गंगा के रौद्र रूप से बच गए सामानों को सुरक्षित रखने और खुद एवं परिवार को सुरक्षित रखने को लेकर आसियाना बनाते दिखे।
पन्नी टांग रहे हैं और सामान ढो रहा है घर से अभी और हम लोग पन्नी टांग रहे हैं। घर डूब गया जरना लाठी फंस गया जितना चीज़ था सब फंस गया। पन्नी कैसे टांग लेंगे रहने रहने के नहीं नहीं आए हैं।
स्वतंत्रता दिवस को लेकर प्रशासनिक तैयारियाँ जोरों पर है। पुलिस प्रशासन के द्वारा झंडोत्तोलन के वक्त सलामी देने को लेकर युद्ध स्तर पर तैयारियाँ की जा रही है। बिहार पुलिस के सशस्त्र वाहिनी के जवान भागलपुर के सैंडिस कंपाउंड मैदान में 15 अगस्त को होने वाले स्वतंत्रता दिवस समारोह के परेड को लेकर तैयारियाँ करते दिखे। इस दौरान बिहार पुलिस के जवान के साथ साथ महिला पुलिस और बिहार पुलिस के अलग अलग विंग के जवान मौजूद थे। जगदीशपुर प्रखंड के अंतर्गत मध्य विद्यालय तरडीहा में विद्यालय शिक्षा समिति का गठन किया गया, जिसमें बताया गया कि विद्यालय प्रबंध समिति अब अधिक सक्रियता से काम करेगी और विद्यालय की देखरेख करेगी, शैक्षणिक माहौल बनाने की दिशा में प्रयास करेगी। प्रधानाध्यापक सच्चिदानंद दास ने बताया कि विद्यालय प्रबंध समिति की पदेन अध्यक्ष प्रियंका झा की अध्यक्षता में बैठक हुई, जिसमें सीआरसीसी रामचंद्र शाह भी उपस्थित रहे। नियमानुसार दो दो सदस्यों का चुनाव किया गया। सामान्य वर्ग से नूतन देवी एवं अंचला झा, पिछड़ा वर्ग से रूपा देवी, गुड़िया देवी, ईबीसी से रीता भारती, अनुसूचित जाति से चंदा देवी एवं रेखा देवी का सर्वसम्मति से उपस्थित महिला सदस्यों के द्वारा चुनाव किया गया। बैठक में दिव्यांग बच्चों की मां के रूप में श्रीमती नूतन देवी का चयन हुआ। चयनित सदस्यों ने रीता भारती को विद्यालय प्रबंध समिति का सचिव भी बनाया। अवसर पर वरीय शिक्षक एवं बाल संसद के प्रधानमंत्री एवं अन्य शिक्षा प्रेमी ग्रामीण भी मौजूद रहे।